आप सबका स्वागत है इस नई वीडियो में, जहां हम सीखते भी हैं और पैसे भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें GVK Power & Infrastructure के बारे में। हम लोग पहले इसका Fundamental Analysis करेंगे, देखेंगे कंपनी की क्या वैल्यूज है, क्या बेनिफिट है, क्या पोर्टफोलियो है इनका, और इसके बाद में हम लोग इनका टेक्निकल लेवल पर एनालिसिस करके रिकमेंडेशन बताएंगे कि अगर आपने इसमें इन्वेस्ट किया हुआ है तो क्या आउटलुक रहेगा फ्यूचर का, और अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं आगे के लिए तो क्या आउटलुक हो सकता है। आइए चलकर जानें। अगर हम इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो महज 355 करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इसका फेस वैल्यू एक रुपए का है और मार्केट में अभी इसका प्राइस दो रुपए पच्चीस पैसे चल रहा है। इसकी इंडस्ट्री के कंपैरिजन में पीई बहुत कम है। अगर इंडस्ट्री का पीई 9.9 है तो इसका पीई जस्ट 3 है। तो इससे आप पता लगा सकते हैं कि इसका वैल्यूएशन, इसका प्राइस काफी रिलेटिवली कम है इंडस्ट्री के कंपैरिजन में। इसका रीजन समझना होगा क्यों, क्योंकि इतना कम होना भी, 1/3 होना भी कोई अच्छी बात नहीं है किसी कंपनी के लिए। शायद आपको पता ही हो, आ, इनका पावर में काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है, पावर ट्रांसमिशन के इनिशिएटिव काम कराते हैं ये लोग बड़े लेवल पर, तो आ, देश के हर कोने में पावर प्रोवाइड करने के लिए इनके इंफ्रास्ट्रक्चर यूज होते हैं। अब अगर इनके रिजल्ट की बात की जाए, हमारे पास जो लेटेस्ट रिजल्ट अवेलेबल है वो दिसंबर तक का अवेलेबल, दिसंबर 2019, मार्च का रिजल्ट हमारे पास अभी नहीं आया है और ना ही हमारे पास जून का रिजल्ट आया है इसका। तो रिजल्ट के बेसिस पे कोई इतना ज़्यादा इंप्रेसिव फिगर्स नहीं है, कोई ज़्यादा ग्रोथ नहीं है सेल्स में, एक्सपेंसेस रिलेटिवली ज़्यादा ही रहते हैं एक्सपेंस सेल्स के कंपैरिजन में। और अगर आप इनका टोटल नेट प्रॉफिट की बात करें तो पिछले किसी भी क्वार्टर में इन्होंने पॉजिटिव प्रॉफिट ग्रोथ नहीं इम्प्लीमेंट की है। तो ये एक थोड़ा सा फंडामेंटल प्रॉब्लम हो सकता है कि अगर इनकम 1100 करोड़ है और एक्सपेंडिचर 850 करोड़ के आसपास आ रहा है, तो इनको इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा पे करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से इनका सारा प्रॉफिट जो है वो लॉस में कन्वर्ट हो जा रहा है। तो इन्हें कुछ ना कुछ अपने डेप्ट के बारे में कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, अदरवाइज ये मॉडल सस्टेनेबल नहीं हो सकता है आगे। आपका इंटरेस्ट जा रहा है, आपका प्रिंसिपल एज इट इज रह रहा है और आपके पास नेट प्रॉफिट कुछ नहीं हो रहा है, आप, आप कुछ इंक्रीज नहीं कर पा रहे हैं शेयर होल्डर के लिए। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इस कंपनी के फंडामेंटल वैल्यूएशन अगर आप देखा जाए तो, जिसकी वजह से शायद इसका रिफ्लेक्शन Stock market में भी इसका दिखाई दे रहा है पावर का। जब हम इसका टेक्निकल एनालिसिस करेंगे तो समझ में आएगा आपको। पर unless until they reduce their debt and they make it profitable by reducing the interest cost, it is going to be difficult time for GVK Power and Infrastructure.
आपको पता ही होगा मुंबई का छत्रपति शिवाजी स्टेडियम बहुत अच्छा, सॉरी छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट बहुत अच्छा एयरपोर्ट है। आप अंदर से जाएंगे तो आपको बहुत अच्छी एम्बियंस फीलिंग आएगी, जैसा आप बाहर देख रहे हैं ऐसा ही अंदर से भी है सारा का सारा। और one of the world best class airport for sure after Delhi also. And इन्होंने ही इसको डेवलप किया है, बिल्ड किया है, कंस्ट्रक्ट किया है और मेंटेन कर रहे हैं। तो काफ़ी आइकॉनिक बिल्डिंग भी बनाई है इन्होंने। इसके बारे में हम और बात करेंगे जब इनकी वेबसाइट को सर्च करते हैं। अगर आप इनके प्रमोटर स्टेक की बात करें तो 54% प्रमोटर स्टेक है, स्टडी है, कोई प्लेज नहीं है। आ, एक पैरामीटर जो गलत लग रहा है वो है एफआईआई की होल्डिंग कम हो रही है, ज़्यादा होने की बजाय एफआईआई की होल्डिंग कम हो रही है। तो जहां भी एफआईआई की होल्डिंग कम होती है तो प्राइस नीचे रहता है, अगर एफआईआई की होल्डिंग अपवर्ड ट्रेंड में होती है तो प्राइस अप करता है। ये थोड़ा अच्छा साइन नहीं है इसके लिए। और अदर्स रिटेलर के पास काफ़ी इसका शेयर पड़ा हुआ है इसका मतलब। Please consult your financial advisor before investing and trading. दोस्तों अगर वीडियो में इंफॉर्मेशन अच्छी लगेगी तो प्लीज़ एक बार लाइक बटन ज़रूर दबाइएगा, ये हमें अच्छा लगेगा। अब चलकर हम जरा बात करते हैं इसके टेक्निकल लेवल पर और इसका टारगेट क्या हो सकता है। लॉन्ग टर्म का टारगेट देना पड़ेगा इसका, शॉर्ट टर्म देने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि शॉर्ट टर्म का इसका व्यू कुछ लग नहीं रहा है हमको अभी के हिसाब से। इसमें सबसे पहले हम अपने नए दर्शकों का स्वागत कर लेते हैं। अगर आप नए हैं चैनल पर तो प्लीज़ एक बार चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर आपको एजुकेशन वीडियो के साथ में मोटिवेशनल वीडियो भी मिलते हैं और साथ में ही आपको नए नए स्टॉक की रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती है। जैसे हमने Alok के बारे में डाला है इन्फॉर्मेशन, एफएससी के बारे में डाला है, रिटेल के बारे में डाला है, Future Retail के बारे में, मेजेस्को के बारे में डाला है। तो आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको सब कुछ मिलेगा। Please subscribe the channel if you like. अब अगर इसका डाउनवर्ड ट्रेंड की बात करें, 2018 से ये स्टीप डाउनवर्ड ट्रेंड में है। आ, कभी भी अगर रिकवरी आती है तो प्रीवियस हाइज को ब्रेक नहीं कर पाता है, वहीं पे अटक जाता है। और अभी ये पिछले तीन महीने से दो रुपये से लेकर साढ़े तीन रुपये की रेंज में एक हो सकता है कंसोलिडेशन कर रहा है, हो सकता है यहाँ पे बेस बना रहा है। हम इसका एनालिसिस करेंगे और आपको बताएंगे। वॉल्यूम थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लग रहा है यहाँ पर, आगे बताएंगे इसके बारे में क्या कर सकते हैं। अब अगर हम फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट से इसका लेवल्स का पता करना की कोशिश करते हैं कि कहाँ पे इसका नेक्स्ट सपोर्ट और रेजिस्टेंस आएगा, तो अगर आप देखें सबसे पहला जो इसका रेजिस्टेंस इसको रहेगा अभी वो तीन रुपये दस पैसे, तीन रुपये पंद्रह पैसे के आसपास रहेगा। इसके बाद में अगर इसने क्रॉस किया जो कि थर्टी एट परसेंटाइल है, इसके बाद में अगर इसने क्रॉस किया तो इसका फिफ्टी परसेंटाइल चलेगा जो कि three point five five, three rupees fifty five पैसा पर है। और उसके बाद में अगला रेजिस्टेंस जो रहेगा वो करीब करीब रहेगा आपका थ्री रुपी नाइन्टी फाइव पैसा के आसपास। तो जैसा आप देख रहे हैं हर एक रुपए के अंदर इसके तीन रेजिस्टेंस आ रहे हैं अभी यहाँ पर। तो आगे की पोजीशन इतनी अच्छी नहीं लग रही है, जब तक ये इस रेजिस्टेंस को क्रॉस करके अपना प्रीवियस हाई को ना ब्रेक करे तब तक ये पोजीशन थोड़ी कंसोलिडेशन के लेवल पर लग रही है। पर एक चीज जो अच्छी हम आपको बताना चाहेंगे यहाँ पर कि आप यहाँ पर देखिए इन लेवल्स पर, लोअर लेवल्स पर जब बाइंग आ रही है तो अच्छा रिजल्ट दिख रहा है। यहाँ पर बाइंग इंटरेस्ट आ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है, जो कि हो सकता है एक अच्छा साइन हो स्टॉक के लिए आगे फ्यूचर ग्रोथ के लिए। हम रिकमेंडेशन अभी आगे आके बताते हैं, पहले इसका एनालिसिस कंप्लीट करते हैं। अब अगर हम इसको फर्दर वन डे चार्ट पर इसका डाउन पैटर्न देखें तो यहाँ पे थोड़ा पॉजिटिवनेस आ रही है, क्योंकि जो, जो डाउनवर्ड फॉलिंग चैनल है ये दोनों तरफ जा रहा है, कभी नीचे जा रहा है कभी ऊपर जा रहा है। अगर आप वीकली लेवल पे देखें तो ज्यादातर नीचे ही अटका हुआ है, मिड लेवल पे नहीं आ रहा है। पर यहाँ पे इसने थोड़ा अपवर्ड पोर्शन पे जाने की कोशिश की है, तो आप कह सकते हैं कि इसका एक अच्छा बेस बन चुका है यहाँ पर दो रुपए के आसपास। यहाँ से ज्यादा नीचे नहीं जाएगा और यहाँ से ऊपर जाने की चांसेस अब ज्यादा हो, हो, हो जाएगी इसको आगे के लिए। बट कंपनी के मैनेजमेंट को कुछ ना कुछ फंडामेंटली करना पड़ेगा अपने डेप्ट के लिए। इतना ज्यादा इंटरेस्ट वो नहीं अफोर्ड कर सकते हैं पे करना ताकि उनकी अर्निंग नेगेटिव रहे। जैसे आपको पता ही है सुपर ट्रेंड ट्रेंड इंडिकेटर है और इसने जुलाई से इसको डाउनवर्ड ट्रेंड में बताया हुआ था जब से तीन रुपए के आसपास गिरा था और ये लोअर सर्किट में चल रहा है। उसके बाद इसने पिछले पंद्रह दिनों में काफी अच्छा कंसोलिडेशन किया है। ये पैटर्न अच्छा लग रहा है चार्ट्स के बेसिस पर अगर देखा जाए, प्योर चार्ट के बेसिस पर अगर देखा जाए तो इसकी बाइंग वैल्यू बनती है यहाँ पर लोअर लेवल पर दो रुपए के आसपास, और हो सकता है आगे चलकर ये डब्ल्यू पैटर्न भी कंप्लीट करे। आप देखिए यहाँ पर इसने ये पैटर्न बनाया, यहाँ से डब्ल्यू का लेफ्ट लेग, फिर फर्स्ट अपवर्ड हाई, उसके बाद में लो, उसके बाद में हो सकता है यहाँ से अपवर्ड जर्नी कंटिन्यू करे। तो अगर ये कंटिन्यू करता है और जैसे ही डब्ल्यू का हेड निकालता है यहाँ से और या सुपर ट्रेंड को क्रॉस करता है जो कि दो रुपये पचास पैसे के आसपास है, तो आपका एक मूव अप में अप मूवमेंट आ सकता है जो करीब करीब तीन रुपये पचास पैसे, तीन रुपये नब्बे पैसे तक जा सकता है, वो जो हमने फिबोनाची रिट्रेसमेंट से देखा था। अब अगर आप हम पंद्रह मिनट का चार्ट देखें तो आपको दिख रहा है कि पांच पैसे के डिफरेंस पे ही इसमें सर्किट लगना की चांसेस है, दस पैसे के डिफरेंस पे सर्किट लग सकता है। तो अभी के लिए वैल्यूएशन बहुत कम है तो इतना ज़्यादा कोई डिस्टर्बेंस नहीं हो सकता इसमें। आप अगर लॉन्ग टर्म के लिए चाहते हैं तो आप इसको होल्ड कर सकते हैं अगर आपने बनाया हुआ है। प्लीज़ कमेंट में लिखिएगा कि आपने कितने पे खरीदा हुआ है ये, हम ताकि कस्टमाइज एडवाइस कर सकें। और अगर आपको फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है तो हो सकता है आप अपना दो परसेंट पोर्टफोलियो या, या अप टू फाइव परसेंट पोर्टफोलियो इसमें इन्वेस्ट करना चाहें as a risk based approach. अगर चल जाता है तो फिर ये आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकता है आगे फ्यूचर में। पर उसको चलने के लिए इनको मैनेजमेंट को डेफिनेटली अपना कुछ स्ट्रेटजी चेंज करना है जिसकी वजह से वो प्रॉफिटेबल हो सके। ऐसे लॉस मेकिंग पर्टिकुलरली डेप्थ को लोन पे करने के लिए हो रहे हैं, वो अच्छा ऑपरेशन नहीं है किसी भी कंपनी के लिए।
अब जरा हम टेक्निकल लेवल पर बताते हैं कि कहाँ कहाँ आपके सपोर्ट है और कहाँ कहाँ रेजिस्टेंस है। जैसे मैंने बताया दो रुपये पे बहुत अच्छा सपोर्ट है इसका, तो अगर आप चाहें तो दो रुपये से दो रुपये पच्चीस पैसे जो अभी इसका करंट मार्केट प्राइस है, इस पर आप कितना क्वांटिटी खरीद सकते हैं। जैसा हम बोलते हैं हमेशा स्टैगर्ड क्वांटिटी में खरीदिए, सारी क्वांटिटी एक साथ में लगाइए, आप अपना हाफ फिफ्टी परसेंट यहाँ से दो रुपये से दो रुपये पच्चीस पैसे के बीच में आप खरीद सकते हैं। सबसे पहला जो रेजिस्टेंस हमारे हिसाब से लग रहा है उसका वो तीन रुपये पचास पैसे का लग रहा है। जी हाँ, तीन रुपये पचास पैसे का एक अच्छा रेजिस्टेंस लग रहा है टेक्निकल लेवल पर यहाँ पर, और जो कि ये आपका फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट का भी एक रेजिस्टेंस है। अगर इसने इसको क्रॉस किया तो फिर ये साढ़े चार तक जा सकता है। हम आपको इसका लॉन्ग टर्म का व्यू बता रहे हैं। अगर आप इसमें पेशेंटली इन्वेस्ट करके रखते हैं और इंक्रीमेंटल वैल्यू आपको ध्यान रखनी है कि आपको जब भी इसका प्राइस दो रुपए के नीचे जाएगा तो आपको हो सकता है दोबारा क्वांटिटी खरीदनी पड़े इसमें कुछ, तो अपनी सारी क्वांटिटी एक साथ मत खरीदिएगा। हमारा advice, first you buy fifty percent between two rupees and two rupee twenty five पैसा। पहले आप दो रुपये से दो रुपये पच्चीस पैसे के बीच खरीदिए और उसके बाद में अगर ये किसी वजह से नीचे आता है वन सेवेंटी फाइव के आसपास तो अपनी फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी वहां पे ले सकते हैं वन सेवेंटी फाइव के आसपास में। आप अगर इसका लॉन्ग टर्म का व्यू देख रहे हैं तो हमारा व्यू यह है दो से तीन साल के अंदर ये दस रुपए के आसपास हो जाना चाहिए। तो आपका रिटर्न अच्छा है इसमें, पर आप समझ के रखिए कि कंपनी जब तक प्रॉफिटेबिलिटी नहीं दिखाएगी तब तक टेक्निकल चार्ट कुछ हेल्प नहीं कर सकते। यहाँ पर आपको फंडामेंटल वैल्यूएशन देखनी है, आपको फंडामेंटल वैल्यू अंडरस्टैंड करनी है इसकी। अगर जरा हम इसके एक बार वेबसाइट को भी देखें तो आपको समझ में आएगा इन्होंने काम अच्छे किए हैं, ऐसी बात नहीं कि इन्होंने काम नहीं किया है, काम बहुत अच्छे किए हैं इन्होंने। तो हॉस्पिटैलिटी में इनका काम है, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड करते हैं, वो अच्छा काम है इनका। और पावर और इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत ही अच्छा योगदान दे रहे हैं देश के डेवलपमेंट के लिए। कोल पावर, थर्मल पावर, सब तरह के काम होते हैं इनके यहाँ पे। जैसा आपको बताया मुंबई का छत्रपति एयरपोर्ट इन्होंने बनवाया है, रोड कंस्ट्रक्ट करते हैं पब्लिक पीपीपी के जरिए। तो ये अच्छा काम कर रहे हैं काफ़ी, ऐसी बात नहीं है, काम इनके प्रोजेक्ट अच्छे हैं, पर आई थिंक इनका डेप्ट बहुत ज़्यादा होने की वजह से इनका इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा पे करना पड़ रहा है। जैसा आपको बताया एनर्जी में काम करते हैं ये, तो ये इनके पास पावर प्लांट्स हैं। एयरपोर्ट का आपको बता ही दिया है, मुंबई का एयरपोर्ट इन्होंने बनाया है और साथ में दो एयरपोर्ट इंडोनेशिया में भी बना रहे हैं ये लोग। और ट्रांसपोर्टेशन रोड कंस्ट्रक्शन करने के लिए पीपीई मॉडल काम करते हैं ये लोग। इनकी एम्बुलेंस सर्विस है जैसा आपको समझाया, और डॉक्टर GVK रेड्डी इनके founder, chairman and managing director है। तो अब हम जरा चलकर एक बार इसका व्यू फिर से समझ लेते हैं जो हमने आपको समझाया है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो इसका लेवल जो होगा वो आपके लिए दो लेवल रहेंगे, दो रुपये से दो रुपये पच्चीस पैसे का एक लेवल फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी और एक रुपये पिछहत्तर पैसे का दूसरा लेवल जहां पे आप रिमेनिंग फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी खरीद सकते हैं। हो सकता है वन रुपये सेवेंटी फाइव पैसा ना आए हमारे एनालिसिस के बेसिस पर, पर इसको अगर आप इसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं तो आपको इसका मैनेजमेंट का व्यू देखना है, मैनेजमेंट क्या कर रहा है अपने डेप्ट को रिड्यूस करने के लिए।
जितनी अर्निंग हो रही है नेट उससे ज़्यादा इनका इंटरेस्ट चला जा रहा है, जो कि एक अच्छी खबर नहीं है किसी भी हालत से। तो ये फंडामेंटली थोड़ा सा वहाँ पे वीक हो जा रहा है। बीटन डाउन स्टॉक है, बाउंस बैक करेगा तो आपको दुगना या चार गुना प्रॉफिट दे सकता है। दो रुपये पे खरीदेंगे, हो सकता है आठ रुपये पे मिल जाए आपको बाद में तीन साल के अंदर। तो एक अच्छा अच्छा व्यू लगा के रखिए अपने हिसाब से, अगर आपको पॉजिटिविटी देखनी है इसकी, अगर आप किसी तरह से एसोसिएट हैं GVK Power पे और पावर इंफ्रास्ट्रक्चर पे, तो आप यहाँ पे थोड़ा एक्यूमुलेट कर सकते हैं दो रुपये के आसपास। और एक्सपेक्टेशन ये रहेगी कि आगे आने वाले आने वाले टर्म टाइम में तीन साल के अंदर इसका दस रुपये या उससे ऊपर प्राइस हो जाना चाहिए। अब अगर हम आज के मार्केट की बात करें, हम अपनी सर्विस के बारे में बताते हैं। हम पेड सर्विस प्रोवाइड करते हैं nifty और bank nifty फ्यूचर की। अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम डिटेल आपको भेज देंगे। आज nifty ने कारोबार हमारे कार्य के अनुसार किया। हमारी एक बजे हमने अपने कॉल चैनल पर कॉल बता दिया था कि हम लोग शॉर्ट जा रहे हैं nifty में। bank nifty में हमने कोई ट्रेड नहीं लिया था और हमारा nifty में आ, सारे के सारे target target one, target two, target three achieve हो गए थे। अगर आप देखें nifty बैंक का स्पेसिफिक व्यू, इसने एक डेढ़ बजे तक भी कोई सेल सिग्नल नहीं दिया था, पर हमारा nifty ने हमें सेल सिग्नल, तो हमने सिर्फ nifty में कारोबार किया, bank nifty में कोई कारोबार नहीं किया है हमने। अगर आप पेड सर्विस में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक डालिएगा, हम आपको बता देंगे वहां पर। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपना फीडबैक दीजिए। हमारी रिक्वेस्ट थी, ये काफी टाइम से पड़ा हुआ था रिक्वेस्ट, तो हम इसके लिए आपको रिक्वेस्ट ये वीडियो बना के आपके पास भेज रहे हैं। Thank you very much for your time, good luck.